हे गाइस, इस वीडियो में हम सीखेंगे images से टेक्स्ट कैसे निकालते हैं। जैसे कि मेरे पास में ये png फाइल है और इस png फाइल में जितना भी टेक्स्ट है उसको मुझे Excel में निकालना है। आपके पास में jpg हो सकता है और अदर कोई एक्सटेंशन हो सकता है images का, लेकिन पॉइंट है कि इसके अंदर जितने भी टेक्स्ट है उसको आपको Excel में निकालना है। मेरे पास में भी कुछ इसी तरीके की सिचुएशन है। फॉर एग्जाम्पल आपको डेमो दिखाने के लिए मैंने 10 फाइल्स अपने पास रखी हुई हैं। डिफरेंट डिफरेंट टेक्स्ट हैं इसके अंदर, डिफरेंट डिफरेंट साइज है और डिफरेंट डिफरेंट इसके पॉइंट है। अब इन सब चीज़ों को मैं Excel में यहाँ पे चाहता हूँ कि इसके अंदर लिखा क्या हुआ है। कहने का मतलब है कि जी इस images में रीड करके आप जो टेक्स्ट है आप यहाँ पे लेके आएंगे, इसी प्रक्रिया को बोलते हैं कैप्चा को रीड करना। आप लोगों ने यदि ये सीख लिया कि images से टेक्स्ट कैसे निकालते हैं तो किसी भी वेबसाइट का कैप्चा रीड करना आपके लिए बहुत ईजी है। तो जो लोग ऐसा automation करना चाह रहे हैं या फिर VBA के एडवांस Excel यूजर हैं या मेरे 99Excel के स्टूडेंट हैं, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलो स्टार्ट करते हैं इसको और देखते हैं हम कैसे करेंगे। पहले मैं आपको प्रोसेस बताऊं। 10 वीडियो मेरे पास में images हैं, इनको एक एक करके रीड करूंगा। रीड करके एक फोल्डर बना दिया मैंने रीड नाम का। इसके अंदर टेस्ट फाइल जनरेट करूंगा। उस टेस्ट फाइल के अंदर जो भी इसके अंदर कंटेंट होगा वहां ले जाऊंगा और उस जो टेस्ट फाइल है उसके कंटेंट को यहाँ पे रिकॉल करूंगा। तो इसके लिए मैंने एक कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है जिसको मैं आपको अभी थोड़ी देर में एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो पहले मैं आपको रन करके दिखा देता हूं कि ये कैसे काम करता है, उसके बाद मैं एक्सप्लेन करता हूं और रिक्वायरमेंट बताता हूं क्या क्या रिक्वायरमेंट इसके लिए लगेगी। सो बटन पे क्लिक किया, पहला रिजल्ट आ गया। दूसरा, एक एक करके वो जितनी भी images हैं उनको रीड करेगा। रीड करने के बाद पे टेस्ट फाइल जनरेट करेगा और वहां से जो टेस्ट आएगा उसको आपको यहाँ पे प्रेजेंट करेगा। सो हमारी पांच छह फाइलें उसने रीड करके यहाँ पे दे दिया। काफ़ी फास्ट काम करता है। और मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो कई बार सिस्टम भी स्लो हो जाते हैं। आप यदि इंडिविजुअली काम करेंगे तो ये बहुत जल्दी काम करता है। गाइस, मेरे पास में 10 images थी, उसके अंदर जो भी टेस्ट था उसको मैंने Excel में convert कर लिया है। इसको मैं फर्दर यूज़ कर सकता हूँ। जब भी मैंने इसको डेटा को extract किया, इसमें क्लीन, सबट्रैक्टर, ट्रिम लगा करके इस डेटा को अच्छा कर लिया, जिससे मैं फर्दर यूज़ कर सकता हूँ। नाउ लर्निंग पॉइंट ये है कि जैसे मैंने किया है वैसे आप कैसे कर सकते हैं। इसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं, उसको आपको पहले फुलफिल करना, उसके बाद आप मेरी VBA code को यूज़ कर सकते हैं। आप सबसे पहले क्या करेंगे, गिटहब से एक Tesseract OCR download करेंगे। ये गूगल बनाया हुआ एक सॉफ्टवेयर है, इसको आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लें और गूगल ने बनाया हुआ है तो आप आराम से विश्वास कर सकते हैं, मान सकते हैं कि ये आपके लिए सेफ होगा। एंड जब आप इंस्टॉलेशन करेंगे तो ये इंस्टॉलेशन आपके जाएगी सी ड्राइव के अंदर, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर एक नया फोल्डर बन जाएगा Tesseract dash O C R करके। इस पूरे पाथ को कॉपी करें एंड कॉपी करने के बाद में विंडो, यहाँ पर विंडो में जाकर के आप सर्च करेंगे पाथ वर्ड, या फिर आप चाहें वेरिएबल वर्ड सर्च कर सकते हैं, या फिर आप सिस्टम इन्वायरमेंट वर्ड सर्च कर सकते हैं। ये ध्यान रखना है आपको, इस तरीके का एक आइकन आएगा और यहाँ पे एक ओपन है, या फिर इस पे क्लिक कर दिया, इस पे क्लिक, कहीं भी क्लिक करिए, इस आपको एडिट सिस्टम इन्वायरमेंट सिस्टम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पे पाँच सात ऊपर टैब्स आएंगे, तो आपको थर्ड टैब एडवांस में जाना है और इन्वायरमेंट वेरिएबल यहाँ पे क्लिक करना है। जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो एक विंडो न्यू ओपन हो जाएगी। अब ये ध्यान रखना, आप 2010 यूज़ कर रहे हैं तो आपको नीचे सिस्टम वेरिएबल भी ध्यान रखना है, और आप ये 2010 से नीचे वाली कोई विंडो यूज़ कर रहे हैं तो ऊपर वाला भी ध्यान रखना है। करना क्या है आपको, ऊपर यहाँ पे पाथ है, इसको सिलेक्ट करना है, और नीचे भी एक पाथ है, इसको भी सिलेक्ट करना है। तो ऊपर वाला पहले सिलेक्ट करिए, एडिट पे जाइए और यहाँ पे आकर के न्यू ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे वो पाथ को यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, जैसे कि मैंने ऊपर पेस्ट किया हुआ है, और उसके बाद ओके कर दें और वापस आ जाए। ऐसे ही नीचे भी करना है। नीचे सिस्टम वेरिएबल वाले टैब के अंदर यहाँ पे जाएं, एडिट ऑप्शन पे क्लिक करें, न्यू पे क्लिक करें और यहाँ पे पेस्ट कर दें, जैसे आप ऊपर मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। इसको करने के बाद में ओके ओके करके वापस आ जाए। ये दो रिक्वायरमेंट है। तो पहला मैं यहाँ रिपीट करता हूँ, पहला आपने क्या किया, ocr को इंस्टॉल किया एंड उसके बाद में अपने सिस्टम पाथ वेरिएबल में जाकर के इसको ऐड कर दिया है। अभी आपको अपनी कोई भी Excel फाइल ओपन कर लीजिए, जैसे मेरे पास में ये Excel फाइल है, यहाँ से मैं टेक्स्ट हटा देता हूँ। इसको ओपन करिए, डेवलपर टैब पे जाइए, जिनको डेवलपर टैब नहीं पता है उन्हें तो राइट क्लिक करने के बाद में कस्टमाइज रिविजन में जाकर के डेवलपर टैब पे जा सकते हैं। वहाँ से visual basic पे जाएंगे और यहाँ पे कोई भी न्यू मॉडल इंसर्ट कर लेंगे। न्यू मॉडल इंसर्ट करने के बाद में जो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक मैंने लिंक दिया हुआ है, ये जो मैं आपको लिंक दिखा रहा हूँ, ये जो कोड दिखा रहा हूँ, ये कोड मैंने आपको फ्री में दिया हुआ है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में ये आपको लिंक दिया, वहाँ से आप इसे ले लीजिए और इसको अंदर आपको पाथ चेंज करना है। अब आपको क्या करना है, समझना है कि ये कोड कैसे काम करता है, जिससे बाई चांस आपको कोई एरर आती है तो क्या ध्यान रखना है। देखिए, सबसे पहले आपका जो थर्ड स्टेप है वो ये है कि टूल्स में जाएंगे, रेफरेंस लाइब्रेरी में जाएंगे और यहाँ पर Microsoft cell control and automation करके एक लाइब्रेरी आ रही होगी, इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। जब तक ये सिलेक्ट नहीं करेंगे तब तक काम नहीं करेगा। यहाँ पर जो इस चीज़ को मैं जो रिकॉल कर रहा हूँ वो बिना किसी सेलेनियम के, बिना किसी automation के यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहें तो यही वाला कोड सेलेनियम के साथ यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप यदि इंटरनेट एक्सप्लोरर पे automation कर रहे हैं वहां से कर सकते हैं। Let me explain you entire code कैसे काम कर रहा है। पहले मैंने प्रोसीजर बनाया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऑन एरर रिज्यूम नेक्स्ट कर दिया, इसमें भी कोई आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए छोटे छोटे कोड्स क्या है। कुछ वेरिएबल यहाँ पे मैंने डिफाइन किए हुए हैं। पहला वेरिएबल तो मेरा सेल के है, दूसरा रीड कमांड है, एक कैप्चा के लिए, आई मेरा लूप के लिए है, और यहाँ पर मैंने सेल 32 को डिक्लेयर कर दिया है ऑब्जेक्ट से। नाउ यहाँ मैंने लूप शुरू किया हुआ है, एक से दस फाइल को रीड कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे अभी आपको दोबारा दिखाने के लिए पाँच कर देता हूँ। एंड यहाँ से मैंने चीज़ें शुरू की हुई है। तो सबसे पहले क्या किया है, आई को मैंने वन कॉल किया है एंड वन को यहाँ पे कॉल कर दिया है, जिससे ऑटोमेटिकली इमेज वन कॉल होगी। सो, आपके पास में जो टेस्ट फाइल है, जैसे मेरे पास में ये टेस्ट फाइल है, उसके आगे मैंने image one, image two, image three, image four, image five, image ten ऐसे कर दिया। आप भी अपने इनपुट को ऐसे ही रख लेना, आप चाहें तो कुछ और रख लेना, पर you must to be change your variable. So क्या करना है, रीड कमांड जो हमने ऊपर वेरिएबल बनाया था, read command is equal to, यहाँ पे देखिए पहला कमांड मैंने क्या लगाया है, जो ई में आपको अभी दिखा रहा था ocr के पाथ के अंदर, ये वाला exe का मैंने पाथ यहाँ पे डाला हुआ है। ध्यान रखेंगे exe के बाद में स्पेस जरूर लगाना है। फिर यहाँ पे एंड लगाने के बाद में एक इमेज को की कॉल किया। ये इमेज कौन सी है, ये इमेज है हमारी इमेज नंबर वन। तो इसका आपने पाथ, मैंने पाथ दिया हुआ है, तो इसको पाथ ले लिया और वेरिएबल के साथ में इसको वन टू थ्री से चेंज कर दिया। उसके बाद में एंड लगाया, एंड लगाने के बाद में यहाँ पर एक स्पेस लगाया एंड फिर इस images को रीड करके हम एक टेस्ट फाइल बनाएंगे और टेस्ट फाइल के लिए मैंने एक रीड नाम का अलग से फोल्डर बना दिया जिसको मैंने अलग से रीड कराया हुआ है। सो आप ये देखेंगे रीड इमेज। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको क्या ध्यान रखना है, इमेज के बाद में यहाँ पे डॉट टेस्ट नहीं लिखना है, आपको एक स्पेस लगाना है, एंड लगाना है, फिर यहाँ पे आपको आई लगाना है। आई का मतलब है कि ये मेरी इमेज है, उसको मैंने रीड किया हुआ है। एंड उसके बाद में लास्ट वाले जो पॉइंट है वो इंपॉर्टेंट है, डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर minus L space E N G. आप इसको सिंपल कॉपी करके पेस्ट ही करना एंड पाथ को चेंज करना आपके लिए इजी रहेगा, जिससे कोई एरर नहीं होगी। दूसरी लाइन समझाता हूँ, माई सेल को ऊपर जो मैंने कॉल किया था उसी को एग्जीक्यूट कराया, एग्जीक्यूट कराया मैंने पावर सेल, पावर सेल मतलब सीएमडी, पावर सेल सीएमडी। और इस क्योंकि मेरे पास में विंडो टेन है तो मैंने यहाँ पे पावर सेल डायरेक्टली कॉल करा दिया। फिर यहाँ पे एक आर्गुमेंट है जिसको रीड कमांड से मैंने इसको कमांड का रीड कमांड का मतलब है ये, मतलब अब इसके अंदर जो मैंने लिखा हुआ था उसको मैं एग्जीक्यूट करा रहा हूँ थ्रू द पावर सेल. और लास्ट में V show is equal to zero कर दिया, इसका मतलब है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये कमांड कब रीड हो रही है, क्योंकि रीड होने के बाद में एक टेस्ट फाइल बनेगी रीड वाले फोल्डर में, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे टाइमिंग लगा दी है जिससे कि जितनी भी फाइल बने, बनने के बाद में थोड़ा सा सिस्टम को टाइम मिल जाए रीड फाइल के। फिर उसके बाद में जो टेस्ट फाइल मेरी बनी है वहाँ पे भी मैं देखिए वेरिएबल लगा रहा हूँ जिससे डायनामिकली फाइल में रीड कर पाऊँ। टेस्ट फाइल को मैंने रीड किया है एंड उसका मैंने रीड जो फर्स्ट इनपुट है उसको रीड कर लिया है और उसका नाम दिया है मैंने captcha code. Captcha code already मैंने यहाँ पे वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है, सो आप लोग कंफ्यूज मत होना। और उसके बाद में टेस्ट फाइल को बंद कर दिया। That's it guys, so very simple. First हमने इसको images को टेस्ट में कन्वर्ट किया, दूसरा, हमने टेस्ट फाइल को ओपन किया और उसमें जो भी वर्ड थे, जो भी टेस्ट आए हुए थे, उसको हमने रीड कर लिया। उसके बाद में थोड़ा सा वेट किया है यहाँ पे हमने दो सेकंड का, एंड उसके बाद में टेस्ट कॉल को यहाँ पे देखिए मैंने क्या किया, क्लीन किया है। क्लीन मतलब पहले सब्स्टिट्यूट किया हुआ है 160 करेक्टर को। जिन लोगों को 160 करेक्टर नहीं पता है वो मेरी वॉर कोड वाली वीडियो देखें 99excel.com पे, आपको पता चलेगा कि कितने तरह के करेक्टर को हम यूज कर सकते हैं, कैसे हम डायनेमिक images बना सकते हैं। एंड फिर सेल आई, यहाँ पे भी मैंने डायनेमिक बनाया हुआ है, सेल आई वन टू के अंदर ट्रिम लगाया हुआ है, क्लीन भी लगाया हुआ है। दो मैंने फंक्शन लगाए, ट्रिम भी कर दिया एंड क्लीन भी कर दिया। क्या? माई कैप्चा कोड। और ये कैप्चा कोड हमारे जो पड़ेगा वो पड़ेगा बी के अंदर, क्योंकि यहाँ पे मैंने रेफरेंस दिया है टू। लास्ट वाला कोड समझाता हूँ जो कि है सीरियल नंबर। तो यहाँ पे serial number one, serial number two, serial number three, ये मेरा जनरेट होता रहेगा, जो आप थोड़ी देर में आप यहाँ पे देख रहे थे। सो वेरी सिंपल, मैं पूरा रिकॉल करता हूँ उसके बाद समझें। सबसे पहले आप ocr इंस्टॉल करेंगे। ocr इंस्टॉल करने के बाद में आप पाथ, इन्वायरमेंट पाथ को अपडेट करेंगे। Third one, Excel VBA code के अंदर टूल्स में जाएंगे, रेफरेंस लाइब्रेरी में माइक्रोसॉफ्ट के जो सेल कंट्रोल वाली लाइब्रेरी है उसको चेक करेंगे। मेरा ये कोड आप वीडियो डिस्क्रिप्शन से कॉपी एंड पेस्ट करेंगे एंड उसके बाद में किसी भी मॉड्यूल में डाल करके इसको रन कर देंगे। पाथ चेंज करना मत भूलना गाइस। सेकेंडली, यहाँ पे यदि आपके सिस्टम में कोई एरर आती है, मे बी आपके सिस्टम आप इतना फास्ट नहीं चलता है, तो थोड़ी सी जो वेट टाइम है इसको बढ़ा देना। एंड उसके बाद में इस तरीके जैसे मैंने बटन बना लिया, आप भी बटन बना लेना एंड बटन बनाए या फिर आप कहीं कॉल कराना चाहते हैं वैसे कॉल करना। एंड उसके बाद में जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये VBA code काम करना शुरू हो जाएगा। बेसिकली नेक्स्ट वीडियो में बनाने वाला हूं कि किसी वेबसाइट का जो कैप्चा कोड है वो कैसे रीड करते हैं। ये जो वीडियो है ये उसी का एक पार्ट है कि कैप्चा कोड हम कैसे पढ़ते हैं। मेरे पास में काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी कि आजकल ऑलमोस्ट हर वेबसाइट के अंदर फॉर्म भरने से पहले, कोई डिटेल डालने से पहले कैप्चा लगा दिया जा रहा है, जिससे हम automation नहीं कर पा रहे। आप किसी भी वेबसाइट का किसी भी टाइप का कैप्चा आप रीड कर सकते हैं, लेकिन उसका आपको लॉजिक पता होना चाहिए। मैं उस कैप्चा की बात कर रहा हूँ जो फैंसी है या फिर नॉर्मल में लिखा हुआ है, जहाँ पे आपका अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिक लिखा हुआ है। images कैप्चा की नहीं बात कर रहा हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, वहां मैं आपको समझाऊंगा कि किसी भी वेबसाइट का कैप्चा कैसे पढ़ते हैं। सेम इसी तरीके का एक कोड होगा, ocr के थ्रू ही उसको काम करेंगे हम, लेकिन किसी वेबसाइट के अलग हम रेफर करेंगे तो वहां पर आपको अलग-अलग आपको सीखने को चीजें मिलेंगी। Thank you so much. Rest of details मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। Thanks for watching.